आ जाइए पेपर नंबर फाइव के सॉल्यूशंस पे चल रहे हैं। Question number one, answer is A. कहीं पे भी मिसमैच होगा please do ask, I let you know the solution. Got it clear? क्या वो नहीं है आंसर? चेक करिए। Vasudha and Veena are partners, they admitted Tilak एक बीस capital, brought as his share of goodwill, okay, which was credited to Vasudha and Veena in the ratio of two is to one. तो मतलब इसकी एंट्री हो गई एक तरह से, अगर आप बोलें तो PFG account debit to Vasudha to Veena, two is to one में मिला है तो इसको कितना कितना मिला होगा कैलकुलेट करिए, नाइनटी एंड थर्टी। गुडविल है चार लाख अस्सी हजार, न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो आपसे पूछा जा रहा है। तो सबसे पहले तो आप ये पता लगा लीजिए तिलक एक लाख बीस हजार किस वैल्यू का लेके आया, चार अस्सी का, तो वन फोर्थ शेयर हो गया तिलक का आंसर। और वीना ने कितना सैक्रिफाइस किया, टू बाय थ्री, और सॉरी वसुधा ने, और वीना ने कितना सैक्रिफाइस किया, वन बाय थ्री। ठीक है, तो आप इसको ऐसे सॉल्व कर लीजिए, इसकी खैर यहाँ पे जरूरत नहीं थी, but then to have told. Vasudha का जो सैक्रिफाइस है that is two by three for one by four, कितना आएगा ये टू बाय ट्वेल्व, और वीना का sacrifice one by three for one by four कितना आएगा वन बाय ट्वेल्व। आपको सैक्रिफाइसेस पता लग गए? सैक्रिफाइसिंग रेशियो का फॉर्मूला क्या होता है, ओपीएसआर माइनस एनपीएसआर। तो एसआर का फ्रैक्शन आ गया, लॉजिक समझ में आ गया, और आपको ओल्ड का फ्रैक्शन पता है three two one, new निकल आएगा अपने। गॉट इट? इस इंफॉर्मेशन को जॉट डाउन कर लीजिए, गड़बड़ी यहीं पे हुई है। वसुधा का सैक्रिफाइस नहीं देखा आपने टैक्स से ठीक से, और वीना का सैक्रिफाइस नहीं देखा, तो ये सैक्रिफाइस अगर आता तो आपके लिए आसान हो जाता। अब कर लेंगे सब लोग, ठीक। सैक्रिफाइस पता लगा दिया, सैक्रिफाइस पता चल गया आपको एक बार, ओल्ड इज नोन, न्यू निकल आएगा, ठीक। तो एस आर लेफ्ट से जब राइट में आएगा तो माइनस हो जाएगा, मतलब three by four minus two by twelve, तो वसुधा का होगा three by four minus two by twelve, और वीना का होगा one by four minus one by twelve, आ जाएगा आंसर। ठीक, चलेंगे क्वेश्चन नंबर टू, डिसोल्यूशन पे goodwill is transfer to debit side of realisation. Next, rent provided to partner for use of his property is shown in PL, शत प्रतिशत एकदम सही। Salary provided to a partner is treated as a charge against profit only if agreed as per deed, else not. तो अब यहाँ पे असर्शन और रीजनिंग आपसे पूछा गया है। A is correct but R is wrong, A and R दोनों सही है नहीं, ए एंड आर दोनों गलत है नहीं, A and R are correct no, A is correct and R is wrong children. Got it? और मैं एक चीज आपको और बढ़िया आज बताता हूँ, वैसे मैंने पहले जिक्र किया है, ये जो रेंट सैलरी जो भी चीजें होती है बच्चों, ये चार चीजें होती हैं बेसिकली, इंटरेस्ट, Rent, salary, commission, जिसमें रेंट को हम रेम्यूनरेशन बोलते हैं। इनकम टैक्स जब आप पढ़ेंगे ग्रेजुएशन थर्ड ईयर में तो टीचर will tell ये सारी चीजें पीएल में भी लिखना अलाउड है। I repeat, PL में भी लिखना अलाउड है। पीएल अप्रोप्रिएशन तो लिख ही सकते हैं, पीएल में भी लिखना अलाउड है, प्रोवाइडेड दो चीजें सेटिस्फाई होनी चाहिए। पहला, डीड होनी चाहिए, और जिन पार्टनर्स को ये मिल रहा है they should be working partner. अगर आप नॉन वर्किंग पार्टनर हैं और आपको ये चीजें मिल रही हैं और आप पीएल में इसको लिख चुके हैं, तो इनकम टैक्स ऑफिसर बोलेगा नहीं, ये नहीं माना जाएगा, इसको पीएल से हटा के प्रॉफिट बढ़ा के हमें ज्यादा टैक्स दो। समझ में आ गया? तो ये चीजें ग्रेजुएशन में आपको पढ़ाई जाएँगी। चलिए question number 3 children, again answer is A 1 lakh. Question नहीं आया, ये भी आ गया हुआ है। तो एक चीज और याद रखिएगा, कभी-कभी गुडविल के क्वेश्चन में बच्चों करंट अकाउंट पूछ लेते हैं, करंट अकाउंट, तो आपको करंट अकाउंट को भी ऐड करना है कैपिटल में। अगर क्रेडिट बैलेंस होगा, डेबिट होगा तो माइनस करना है, तभी ट्रू कैपिटल एम्प्लॉयड आता है। Question number 4 children, answer is C. Got it? Interest का ही होगा ये। क्वेश्चन नंबर 5, इसका आंसर है बच्चों डी। और बोट एंड नॉइज, ये घड़ी यहाँ पे भी चली आई, लगता है इन्होंने भी शॉपिंग की होगी कुछ फ्लिपकार्ट से, अमेज़न से। One is to two is the correct answer children. Which of the following does not relate to reserve capital? Uncalled नहीं होता है, कैन नॉट बी यूज्ड, हाँ ठीक है, can not be used, can be used for writing off, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, इट इज अ, अच्छा रिजर्व कैपिटल पूछना, सॉरी मेरे दिमाग में कैपिटल रिजर्व था, हाँ can be use, no it can not be use, क्योंकि कैपिटल रिजर्व यूज होता है, रिजर्व कैपिटल यूज नहीं होता। Then a company can not issue redeemable equity share children, what it redeemable preference share होता है, रिडीमेबल डिबेंचर होता है, रिडीमेबल इक्विटी शेयर जैसा कुछ भी नहीं होता। क्वेश्चन नंबर 7 चिल्ड्रन, नब्बे हजार रुपए इज द आंसर। ध्यान दीजिएगा, मशीनरी एक अस्सी की है, फर्नीचर 1 लाख का है, इट वाज फाउंड, अब ध्यान दीजिएगा, मशीनरी इज ओवर वैल्यूड, मतलब ये जो 1,80,000 है ये ऑलरेडी अपनी वैल्यू से दो, अ, बीस प्रतिशत बढ़ा है, तो ये 120 के बराबर है। Got it clear? तो जीरो जीरो बन गया हीरो, टू वन जीरो सिक्स, तीस हजार रुपए मशीनरी ओवर वैल्यूड है, समझ में आ गया, जिसको आपको गिराना है। एंड लॉस ऑन रिवैल्यूएशन आ रहा है 40,000। What will be the revalued amount of furniture? Simple है, एक रिवैल्यूएशन का खांचा खींच लीजिए, ठीक है। Machinery was found revalued, machinery गिराना है तो 30 किस साइड लिखेंगे चिल्ड्रन, डेबिट। रिवैल्यूएशन का लॉस है तो 40 किधर को आ जाएगा बच्चों, क्रेडिट साइड में, ठीक। अब आपसे क्या पूछा गया है, what will be the Revalued amount of furniture. आप ध्यान से सुनिएगा, आपको दस हजार रुपए किस साइड पे नजर आ रहे हैं डिफरेंस? डेबिट में। ये ऑब्वियस सी बात है, फर्नीचर की ही वैल्यू होगी। और डेबिट साइड में आप क्या क्या लिखते हैं? असेट का गिरना या लाइबिलिटी का बढ़ना। फर्नीचर ही गिरा होगा दस से, एक लाख का था दस से गिर गया तो कितना बचा? नब्बे हजार। सुपर अप्लाइड क्वेश्चन है, अगर कॉन्सेप्ट बहुत क्लियर नहीं है तो बच्चा एमसीक्यू में ही निपट जाएगा कायदे से। तृप्ति एंड खुशी, तो इसीलिए अब गया वो जमाना सेलेक्टिव स्टडीज वाला कि भाई दो चैप्टर पढ़ लो, चार क्वेश्चन लगा लो, आंसर आ जाएगा। नो, क्वेश्चन को करने के बाद सोचना ही हो क्या रहा है, मैं कर क्या रहा हूं basically. Tripti and Khushi were partners, Ruchi was a manager, बीस हजार रुपए क्वार्टरली सैलरी है, मतलब साल भर की सैलरी, अस्सी हजार commission ten percent after charging such commission, total remuneration एक तीस है। What was the profit for the year? Ruchi का प्रॉफिट नहीं, पूरे फर्म का प्रॉफिट ये लोग पूछने चल रहे हैं। तो पूरे फर्म का जो प्रॉफिट आएगा that would be छह लाख तीस हजार रुपये। समझना क्या कैसे आया सर? एक तीस रुचि को टोटल मिल रहा है, अस्सी हजार सैलरी मिल गई, तो कमीशन कितनी मिली बच्चों? पचास हजार। पचास हजार जो कमीशन है वो टेन परसेंट आफ्टर चार्जिंग है। फॉर्मूला क्या होता है? Net profit into rate upon hundred plus rate, तो पचास हजार equals to NP into ten upon hundred ten, तो साढ़े पांच लाख प्रॉफिट रहा होगा। समझना क्या, साढ़े पांच प्रॉफिट और अस्सी हजार रुपए जो माइनस हो गई उसकी सैलरी, तो छह तीस रहा होगा। समझ में आ गया? बिफोर सैलरी पूछ रहे हैं ना, छह लाख तीस हजार। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन क्या है ये? अच्छा, लॉस कितना राइट ऑफ करना है, चलिए इजी होगा। साढ़े सात लाख रुपए लॉस राइट ऑफ करेंगे, इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर्स आ जाएगा पांच लाख साठ हजार। The balance in IFR after meeting fall in book value of investments shall be transferred to capital account of old partners. शब्द देखिए बच्चों, यहाँ ओल्ड लिखा और यहाँ ऑल। एडमिशन के टाइम पे ओल्ड और रिटायरमेंट के टाइम पे ऑल चलेगा। समझ में आ गया? बट रिटायरमेंट में आपको क्वेश्चन ऐसा ही पूछ सकते हैं, ए ऑप्शन में ओल्ड दे देंगे, बी में दे देंगे ऑल और सी में दे देंगे बोथ ए एंड बी, तो आपका आंसर फिर वहां पे सी हो जाएगा। ठीक, समझ में आ गई बात? समझ में आ गई आईएफआर की बात? याद करिए नोट्स में लिखा हुआ है आपने, पहले फॉरेन इन्वेस्टमेंट की वैल्यू को आईएफआर से डील करते थे, जो बच जाता था हम उसको पार्टनर के कैपिटल में पुट कर देते थे। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व चिल्ड्रन, तेरह बटे साठ, P surrenders one six from and one fourth of, तो पी में आप four by five minus one by six करेंगे, क्यू में children one by five into one by four, ये आएगा वन बाय ट्वेंटी, फिर वन बाय फाइव में से माइनस करेंगे वन बाय ट्वेंटी। ठीक, अलग अलग कैलकुलेट करना है दोनों का। राम एंड मोहन, पांच लाख रुपए आएगा चिल्ड्रन, ओपनिंग कैपिटल कैसे करनी है? या तो कैपिटल अकाउंट बना लीजिए, या इलेवेंथ क्लास का सिंगल एंट्री याद करिए। क्लोजिंग कैपिटल प्लस करते थे ड्रॉइंग्स, माइनस करते थे इंट्रोडक्शन, मतलब credits will be added and debits would be, ऐसे करेंगे, debits would be added and credits would be subtracted. ठीक है, आ जाएगा आंसर। तो डेबिट आइटम्स प्लस और credit items minus. Factors affecting goodwill, अच्छा एक्सेप्ट पूछा गया है, नेचर ऑफ गुड्स से इफेक्ट होता है children, thereafter location of business से बिल्कुल इफेक्ट होता है, टेक्निकल नो से होता है, किससे नहीं होता? लोकेशन ऑफ कस्टमर, कस्टमर तो कहीं भी, भी हो सकता है। Question number 14 children, answer is 40 पर शेयर। वैसे ही जैसे बताया था अभी, 100 रुपए का शेयर, 20 रुपए प्रीमियम, कितना हो गया? 120। 70 रुपए including premium was called and paid up, uncalled कितना होगा? 40 रुपए ये वाला। कुछ बच्चे क्या करेंगे, 120 में 70 माइनस करके 50। जब भी कैपिटल शब्द की बात होती है तो प्रीमियम से उसका डाइवोर्स हो जाता है। समझे? जैसे घर में शादी की बात हो रही है आपकी, आप उठ के चले गए कहीं से, तो आप कौन है? आप कॉल्ड अप कैपिटल हैं। जब भी शादी ब्याह की बात होगी आप चले जाएँगे वहाँ से। तो जब भी हम कैपिटल की बात करेंगे प्रीमियम चला जाएगा वहाँ से, तो आप प्रीमियम है। समझ में आ गया? क्वेश्चन नंबर 15, अच्छा अमाउंट ऑफ इशूड कैपिटल पूछा जा रहा है। आसान है भाई, कोई खास डिफरेंस नहीं है। 30 लाख रुपए कैसे आएगा? 5 लाख शेयर है चिल्ड्रन, 3 लाख शेयर इशू किए तो भाई 3 लाख इंटू 10, काम खत्म। ओके, कभी कभी बहुत आसान क्वेश्चन भी डिफिकल्ट तरीके से पूछा जाता है, इसलिए हमेशा सोचते रहना आपको, तभी एमसीक्यूज अटेम्प्ट हो पाएँगे, क्योंकि एमसीक्यू में आंसर नहीं थॉट पूछा जाता है। क्वेश्चन नंबर 16 चिल्ड्रन, 6%। अब ये सर कैसे आया? 70,000 डिबेंचर है, टेन परसेंट, सॉरी, छह परसेंट इनका इंटरेस्ट है, 10 रुपए फेस वैल्यू और 10 रुपए के प्रीमियम पे इनको रिडीम किया जाएगा। ठीक है, तो 70,000 डिबेंचर्स 10 रुपए के रेट से कितने रुपए के हो गए चलो? 7 लाख के। इसका 10% कितना हो गया again? 70,000। At the time writing of loss on issue of debentures was debited with 28,000. Is that clear? At what rate of premium these debentures were issued, children? Premium तो लिखा ही हुआ है। अच्छा, इशू पे कितना प्रीमियम है? सॉरी सॉरी, तो यहाँ पे आपने जो प्रीमियम बाद में देना है that is, just hold on, एक बार फिर से पढ़ लूं, कुछ इंफॉर्मेशन मिसिंग लग रही है मेरे को शायद। सत्तर हजार छह परसेंट टेन ईच, तो 7 लाख रुपए के डिबेंचर्स हो गए issued at certain rate of premium. Okay, मतलब ये हुआ SPR, and to be redeemed at 10% premium, तो प्रीमियम ऑन रिडेम्पशन हो गया 70,000। ठीक है, at what rate loss on statement was debited with 28,000 rupees. अब ध्यान से सुनिएगा, आपका प्रीमियम ऑन रिडेम्पशन 70 है, समझ में आ गया। 28,000 रुपए आप लॉस यहाँ से बेयर कर लेंगे चिल्ड्रन, और बाकी का 42,000 रुपए कहाँ से बेयर करेंगे? पीएल से। तो 42,000 is what percentage of 7 lakh?
Forty two thousand upon seven lakh into hundred, छह प्रतिशत होगा। Got it Kavya limited check करिए। यहाँ पे आंसर है चिल्ड्रन आपका फोर परसेंट। डिटो वैसे ही क्वेश्चन है, हो जाएगा? कोई डाउट तो नहीं आ गया आंसर ना? पक्का? सोल्यूशन बताने की ज़रूरत तो नहीं भाई? सोल्यूशन बताने की ज़रूरत तो नहीं लोगों को बताता हूँ एक बार। पचास हज़ार डिबेंचर्स, एक डिबेंचर दस रुपए का, टोटल कितने हो गए? पाँच lakh. Issued at certain rate of discount were redeemed at twenty percent premium. Twenty percent मतलब एक लाख का तो लॉस ये हो गया। यहाँ पे लिखा है existing balance of securities premium reserve before issuing debentures were 125 and after writing off loss on issue of debentures पाँच हजार। ध्यान सुनिएगा, एक पच्चीस में से एक लाख का तो ये लॉस आपको झेलना है। कितना पैसा आपके पास बचा है? बीस हजार, सॉरी पच्चीस हजार ये बचा, ठीक है, remaining value, residual value, is that clear? उसके बाद पाँच हजार रुपए सो कॉल्ड प्रीमियम में बैलेंस बचा हुआ है, समझ में आ गया? पाँच इसमें से माइनस कर देंगे। क्यों माइनस करेंगे, ध्यान दीजिए। सवा लाख रुपए आपके पास बैलेंस था, पाँच बच गया, तो आपने कितना इस्तेमाल कर लिया? सवा लाख रुपए प्रीमियम में बैलेंस था, पाँच बच गया तो कितना इस्तेमाल कर लिया? एक पाँच। अरे सवा लाख बैलेंस था, पाँच इस्तेमाल कर लिया तो एक पाँच कहाँ से इस्तेमाल किया? अब पाँच बैलेंस बचा है, कितना इस्तेमाल किया? एक बीस इस्तेमाल किया। एक बीस में ये वाला लॉस तो बीस का ही है, सॉरी एक लाख का है, तो दूसरा लॉस कितने का हो गया? बीस हजार रुपए का। बीस हजार रुपए पाँच लाख का कितना परसेंट होता है? बीस हजार अपॉन पाँच लाख इंटू हंड्रेड। समझ गए? नहीं समझे? फिर से सुन लीजिए। सवा लाख रुपए आपकी जेब में था सवेरे, शाम को आपकी जेब में पाँच हजार रुपए बचा है, तो कितने पैसे खर्च हो गए? एक लाख बीस हजार। एक लाख रुपए तो आपने फ्रेंड को दे दिए हैं, और किसको कितने दिए होंगे? बीस हजार। समझ में आ गया? चलिए question number seventeen children, two is to two is to one, क्या है ये? New profit sharing ratio. Got it? आगे आंसर। सैक्रिफाइस तो दिया ही हुआ है, two is to one calculate क्या करेंगे? एटीन्थ चेक कर लीजिए। एक मिनट चिल्ड्रन, कुछ मैंने गड़बड़ी कर दी क्या? S R two is to two is to कितने पार्ट में है? अच्छा ओके, एक तीन पहले थे, एक आया है, ठीक है, sorry. New ratio is six is to five is to four is to five, मतलब तीन थे जिसमें से डी को एडमिट किया, चार हो गए, बी ने सैक्रिफाइस किया and one tenth from his share in favour of D and remaining sacrifice was made by A and C in the ratio of two is to one. कैसे कैलकुलेट होगा आपको बताता हूँ। वन फोर्थ इसका शेयर है चिल्ड्रन, बी ने अपने शेयर में से कितना सैक्रिफाइस किया? वन टेंथ, समझ में आ गया? तो वन बाय फोर में से आप माइनस कर देंगे वन बाय टेन, जो बचेगा, ये सर्कल चल रहे हैं, ये किसने झेला?
ए और सी ने किस रेशियो में? Into two by three into one by three. Eighteen death का क्वेश्चन है, क्या निकालना है यहाँ पे? गेनिंग रेशियो पहले निकालेंगे आप, जो आएगा one is to five, then A और सी डेबिट होगा चिल्ड्रन और बी क्रेडिट होगा seven thirty five and forty two से, correct? There after so called यहाँ पे आपको एडजस्टिंग एंट्री करनी है, पहले तो कैपिटल ठीक करना पड़ेगा। Your final answer would be children A to B to C. A में आएगा अट्ठाईस सौ पचास, बी में आएगा पचास और सी में अट्ठाईस सौ। एक बार ओपनिंग कैपिटल चेक कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे थर्टी फर्स्ट मार्च की क्लोजिंग कैपिटल दी हुई है चिल्ड्रन। ओपनिंग कैपिटल ए की होगी दो लाख, बी की होगी वन सेवेंटी फाइव और सी की वन फोर्टी फाइव। ये जो फोर लाख थ्री लाख टू लाख दिया हुआ है, इसमें प्रॉफिट और ड्रॉइंग्स एडजस्ट हो चुका है, तो प्रॉफिट माइनस कर देंगे और ड्रॉइंग्स को ऐड कर लेंगे। क्यों? क्योंकि पहले प्रॉफिट ऐड हो चुका है, ड्रॉइंग्स माइनस हो चुकी हैं। मतलब ये पच्चीस सौ, अठारह सौ, एक हजार, ये तो खैर इंटरेस्ट है। प्रॉफिट छह लाख दिया हुआ है, एडजस्ट हो जाएगा चिल्ड्रन। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, क्या करना है नाइनटीन्थ में? सिर्फ फोरफीचर की एंट्री पास करनी, चेक करिए। Share capital account debit, securities premium reserve account debit, to share allotment, to call in, पूरा ही कॉल इन एरियर लिख लीजिए एक साथ ही, क्या फर्क पड़ेगा। To call in arrear to share forfeited. Capital में आएगा फाइव थाउजेंड, प्रीमियम में वन थाउजेंड, अरियर में आएगा चलन छत्तीस सौ और यहाँ पे आएगा चौबीस सौ। रीइश्यू की entry bank account debit, share forfeited account debit to share capital. Solution जो मेरे पास है इसमें बैंक में वैल्यू है पंद्रह सौ साठ, ये है चौदह सौ चालीस एंड this is तीन हजार। यहाँ पे लिखा है तीन सौ shares forfeited reissue to Rohit at maximum discount allowed by law. तो आपने फोरफीट कितना किया चलन? चौबीस सौ रुपए। पांच सौ शेयर्स फोरफीट हुए, Ankit had six hundred. Okay, divide करेंगे फाइव हंड्रेड से, तो what is twenty four hundred upon five hundred? Four point eight, चार रुपए अस्सी पैसे का आप डिस्काउंट दे सकते हैं इसको। समझ में आ गया? अंडरस्टूड? कैसे आया चार रुपए अस्सी पैसे चलिए चार रुपए अस्सी पैसे समझ में आ गया कैसे आया? रीशुअल नहीं है, चलिए चेक करिए। यहाँ पे बोला गया है Z Limited forfeited 500 shares of 10 each issued at a premium of 20% to applied for 600 shares for non-payment of allotment money of 6 per share, including premium. Forfeiture की एंट्री आ गई सबकी?
Yes.
Amount overpaid was adjusted, ठीक है। शेयर हमारा कितने का है? दस रुपए का है, ठीक। अब यहाँ पे हमने फोरफीट कितने पैसे किए चिल्ड्रन? चौबीस सौ रुपए। Got it clear? और कितने शेयर्स पे चौबीस सौ फोरफीट किया हमने?
पाँच सौ शेयर्स पे, ठीक है। तो एक शेयर पे हमने कितना पैसा फोरफीट किया? चार रुपए अस्सी पैसे। तीन सौ को जरा चार रुपए अस्सी पैसे से मल्टीप्लाई करिए, क्योंकि आप एक शेयर पे चार रुपए अस्सी पैसे जब्त कर रहे हैं तो इससे ऊपर का आप डिस्काउंट दे नहीं सकते। दस रुपए का शेयर है, चार रुपए अस्सी पैसे का डिस्काउंट दे दिया तो इशू कितने में किया? पाँच रुपए बीस पैसे में। तो पाँच रुपए बीस पैसे से मल्टीप्लाई करेंगे तो पंद्रह सौ साठ आ जाएगा। समझ गए? Got it? चलिए नेक्सॉन लिमिटेड, यहाँ पे क्या करना है? कैपिटल कैलकुलेट करना है। ओके, ऑथराइज्ड कैपिटल दस लाख रुपए बच्चों, issued capital is also rupees ten lakh. Subscribed क्या होगी ध्यान से देखिएगा, एक लाख शेयर्स कंपनी ने इशू किए। यहाँ पे लिखा all calls were received except second and final call on one thousand share held by Raju. Forfeiture के बारे में जिक्र है, यस, इस शेयर वर फोरफीटेड, जिसमें से रीइशू कितने कर दिए? आठ सौ, और पेड अप कितना है? आठ रुपए। गॉट it clear? और कंपनी ने पूरा पैसा मांगा है। इतनी कहानी समझ में आ गई? कंफर्म। तो अब यहाँ पे फुल्ली पेड है, तो एक लाख को अगर हम डिवाइड करें तो राजू के कितने शेयर्स थे? एक हजार, और बाकी लोगों के कितने थे? Ninety nine thousand. राजू के फोर फीट हो गए तो शेयर होल्डर है नहीं, प्लस इसी के आठ सौ री इशू हो गए तो वो शेयर होल्डर है, तो ninety nine eight hundred at the rate of ten each आ जाएगा, ठीक है। और उसका एड शेयर फोरफीटेड अकाउंट दो सौ शेयर इंटू छह रुपए। समझ में आ गया छह रुपए कहां से आया? तीन ये वाला और तीन ये वाला। ओके, तो टोटल वैल्यू आ जाएगी नौ लाख निन्यानवे हजार दो सौ। प्रीति एंड नीति चेक करिए कौन सा क्वेश्चन है। अच्छा, सो कॉल्ड पार्टनर एडमिट हुआ है, स्टॉक अकाउंट डेबिट, कहां पे है स्टॉक भाई? सत्तर हजार। Debtors account debit, vehicle account debit, computers account debit, to Shruti's capital, to premium for goodwill. Premium for goodwill में आएगा एक लाख साठ हजार, कैपिटल में आ जाएगा चार लाख सत्तर हजार, फिर प्रीमियम फॉर गुडविल बढ़ जाएगा चिल्ड्रन सोलह हजार and one forty four. Geeta Sita Meeta, death का क्वेश्चन है ये। चलिए एंट्री भी करनी है। प्रॉफिट आएगा चौदह हजार चार सौ। एक एंट्री होगी PL suspense to Geeta, Geeta's capital मतलब, फिर Geeta's capital to Geeta's executor, और फिर गीता's एग्जीक्यूटर टू बैंक, क्योंकि लोन तो है नहीं। यहाँ पे लिखा it was paid I suppose. Pass necessary journal entry for giving Geeta's representative her share. Giving पैसा दे रहे हैं इसका मतलब ना, तो बैंक होगा। What it? तो पहली एंट्री ये, दूसरी Geeta's capital to Geeta's executor, और फिर गीता's एग्जीक्यूटर टू बैंक।
Next Kochi fabrics limited share का क्वेश्चन है। ये तो आसान क्वेश्चन लग रहा है, कुछ खास है ही नहीं इसमें। Bank to share application application to capital नौ हज़ार बच्चों। फिर अलॉटमेंट टू कैपिटल अठारह हज़ार अरियर आ जाएगा दो सौ रुपए का। ठीक है? और एडवांस आ जाएगा चौदह सौ रुपए का। बड़ा आसान क्वेश्चन था। चलिए ट्वेंटी थर्ड गेट और टूल्स ये क्यों है क्वेश्चन ऐसे हम लोग ने कुछ खास नया नहीं है। Bank account debit to share application it's one lakh rupees children application to capital one lakh allotment to capital में पाँच लाख रुपए कैपिटल तीन लाख रुपए सो कॉल्ड प्रीमियम में और दो लाख कैपिटल मतलब पाँच लाख अलॉटमेंट में, दो लाख कैपिटल में और तीन लाख प्रीमियम में। वन थाउज़ेंड शेयर्स पे अलॉटमेंट नहीं दिया इसने तो अलॉटमेंट पे अरियर आएगा बच्चों पाँच हज़ार रुपए का और पैसे मिलेंगे कितने? फोर नाइनटी फाइव उसके बाद बी ने दोनों कॉल नहीं दी तो पंद्रह सौ इंटू तीन, पैंतालीस सौ रुपए और यहाँ पे आना था तीन लाख तो मिलेगा two ninety five five hundred correct यहाँ पे फिर तीन सौ तो अठारह सौ इंटू चार, बहत्तर सौ रुपए मिलना है चार लाख तो मिलेगा three lakh ninety two thousand eight hundred. आसान क्वेश्चन है। चलिए, हो सकता है ऐसा पेपर आ जाए, आसान एकदम। बट अगेन क्वेश्चन बच्चों जब आसान होगा तो लेंथ बढ़ जाएगी उसकी फिर। समझ में आ गया? ज़्यादा कपड़ा वही मिलता है जो सस्ता होता है, महँगा हमेशा कम ही मिलता है। फिर 1800 शेयर्स फोरफीट होके सब्सिक्वेंटली री इशू कर दिए गए। अब यहाँ पे कभी कभी आपको चीट भी करेंगे, बोलेंगे re issue at cash discount. अरे कैश डिस्काउंट में डिस्काउंट अलाउड मत लिख दीजिएगा, वही शेयर फोरफीटेड रहेगा। कैश में ही तो बेचेंगे, कोई रेवड़ी लेके या आलू, गोभी, मटर, धनिया लेके थोड़ा बेचेंगे शेयर हम। कभी कभी ऐसा आता है, जैसे पार्टनर ने असेट टेक ओवर कर लिया, एंट्री होती है partners capital to realisation, asset market में बिक गई तो एंट्री होती है बैंक टू रियलाइजेशन, पार्टनर ने कैश दे के असेट टेक ओवर की, भाई तब भी वही entry bank to realisation, partner थोड़ा आएगा। तो यहाँ पे लिख के आएगा इशूड फॉर कैश डिस्काउंट। अब बच्चे कहेंगे सर डिस्काउंट अलाउड डेबिट कर देते हैं, समझ में आ गया, ट्रेड डिस्काउंट लिखा हुआ है, तो ऐसा कुछ नहीं है, शेयर फोरफीटेड ही रहता है। एंट्री होगी बैंक अकाउंट डेबिट सोलह दो सौ, एक रुपए का डिस्काउंट शेयर कैपिटल में अठारह हजार, और share forfeited to capital reserve बड़ा आसान है, कुछ नहीं करना, सिर्फ़ आपने जितना क्रेडिट डेबिट किया चिल्ड्रन उसी का डिफरेंस निकाल लीजिए, ठीक है। फोरफीचर की एंट्री बता दूँ आपको मैं, फोरफीचर की एक एंट्री होगी, अलग अलग मत करिएगा। Share forfeited account debit, securities premium account debit, oh sorry, share capital account debit to share forfeited to call in arrear. Arrear में तो ये वैल्यू भर दीजिए, सात चार ग्यारह पांच सोलह सात सौ, ठीक, सोलह सात सौ आएगी। उसके बाद प्रीमियम में आ जाएगा तीन हजार रुपए, यहाँ पे आ जाएगा अठारह हजार, गॉट इट क्लियर. और यहाँ पे आ जाएगा आपका डिफरेंस फोरफीटेड में फोर्टी थ्री हंड्रेड रुपीज। समझ में आया कैसे कैलकुलेट होगा? इसने एक हजार शेयर्स पे एक रुपए के रेट से कितना पे किया, एक हजार। इसने पांच सौ शेयर्स पे प्रीमियम कितने रुपए का था, तीन रुपए का, तो सो कॉल्ड इसने एप्लीकेशन दिया एक रुपए का प्लस सो कॉल्ड दो रुपए, तीन हो गया, पंद्रह सौ इसने दे दिया चिल्ड्रन और तीन सौ शेयर्स पे इसने एक रुपए एप्लीकेशन, दो रुपए अलॉटमेंट और तीन रुपए की फ़र्स्ट कॉल, तीन, चार, पाँच, छह, अठारह सौ ये दे दिया। तो एक हज़ार, पंद्रह सौ, पच्चीस सौ और अठारह, तिरालीस सौ आ गया। सही है? चलिए। Question number twenty three Sukanya Samriddhi Yojana. चलिए ऑल्टरनेटिव चेक कर लीजिए children. Bank account debit to share application and allotment तेरह लाख चौवालीस हज़ार चिल्ड्रन ठीक, फिर इस तेरह चौवालीस को कैसे डिस्ट्रीब्यूट करेंगे अगली एंट्री में? थ्री एटी फोर कैपिटल में चला जाएगा बच्चों एंड नाइन सिक्सटी कहाँ जाएगा? प्रीमियम में। अच्छा कोई प्रो राटा नहीं है, चलिए आसान हो गया। फिर उसके बाद सो कॉल्ड कॉल में कितना आ जाएगा? Seven lakh sixty eight thousand divided as two eighty eight and four eighty correct उसके बाद यहाँ पे सेवन सिक्सटी एट छप्पन हज़ार रुपए का अरियर आएगा children got it clear thereafter so called second and final call की एंट्री आप करेंगे। जस्ट होल्ड मी ऑन मैंने लिंक यहाँ पे गलत लिख दिया, ये ऐसे होगा, अब ठीक है, चलिए। सेकेंड एंड फाइनल कॉल में वैल्यू आ जाएगी children seven sixty eight same procedure ऐसे ही डिवाइड हो जाएगा ये भी। और यहाँ पे अरियर कितने का आ जाएगा लेट्स सी चिल्ड्रन छह बहत्तर आपको मिला है तो नाइन्टी सिक्स थाउज़ेंड रुपी का अरियर यहाँ पे आ जाएगा। ठीक है? देर आफ्टर आप एंट्री करेंगे फोर फीचर की। क्या होगी entry share capital account debit securities premium reserve account debit to share forfeited to call in arrear share capital में वैल्यू आएगी एक लाख बीस हज़ार एसपीआर में नाइन्टी फाइव थाउज़ेंड चलो। ठीक है, उसके बाद फोरफीटेड में आ जाएगा तिरसठ हज़ार और अरियर में कितना आ जाएगा? Ninety six and fifty six one fifty two that's it reissue की एंट्री चेक कर ली रीइशू तो बड़ा आसान है। बैंक अकाउंट डेबिट चौसठ हज़ार रुपए। शेयर फोरफीटेड में आएगा बच्चों सोलह हज़ार। और सो कॉल्ड आपने पहले जब्त किया था कितना? सिक्सटी थ्री और डिस्काउंट है सोलह। बट हमने शेयर्स कितने रीइशू किए? चिल्ड्रन शेयर्स हमने कितने रीइशू किए? आठ हज़ार। जिसमें रोहित के सारे इंक्लूडेड थे तो आपको वो डुअल सेम फॉर्मूला लगाना पड़ेगा। क्या फॉर्मूला लगाया होगा आपने, याद होगा आपको? सबसे पहले आप मेरे को बताएँगे कि रोहित के सॉरी पहला शेयर होल्डर कौन था? Rohit yes how many shares were forfeited seven thousand और दूसरे वाले के कितने फोरफीट किए? फाइव थाउज़ेंड रोहित का कितना पैसा फोरफीट किया था हमने? अट्ठाईस हज़ार बच्चों। आंसर और दूसरे वाले का फोरफीट हमने किया था सात हज़ार रुपए।
कंबाइंड फॉर्मूला
मतलब लगाया है मतलब
कंबाइंड क्यों लगेगा? अलग अलग ही लगाइए हमेशा। कंबाइंड में आंसर गलत हो जाएगा आपका, कुछ गड़बड़ आया तो। कितना पैसा फोरफीट किया था ये बताइए आप मेरे को रोहित खान ने। अट्ठाईस और पैंतीस, ठीक है, ठीक है। तुम लोग ने वैल्यू एक साथ लिख दी तिरसठ हजार और नीचे लिख दिया बारह हजार। ये बेवकूफी आज के बाद करिएगा मत, ठीक है। और कितने शेयर्स हमने रोहित के री इशू किए? पूरे सात हजार, और इसके री इशू हुए सिर्फ एक हजार। चलिए माइनस एस एफ डेबिट सोलह हजार, तो ये तो भाई अट्ठाईस पूरा हो गया और ये हो गया सात हजार, सात और अट्ठाईस पैंतीस माइनस सोलह, how much, कितना? उन्नीस हजार। ठीक, नहीं समझे लोग? फिर से सुन लीजिए, ये पैंतीस हजार रुपये पूरा, ये अट्ठाईस पूरा, ठीक है, पैंतीस और बीस पचपन आठ तिरसठ, तिरसठ में सोलह नहीं सॉरी पैंतीस हजार और पैंतीस क्यों होगा, सात हजार होगा, फाइव सेवन हजार थर्टी फाइव, सात हजार प्लस अट्ठाईस हजार पैंतीस माइनस सोलह, हाँ उन्नीस आ रहा है, ठीक है, एकदम सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर क्या बोल रहा है ये? Partners decided, very important question children, to record altered values, I repeat to record. तो सो कॉल्ड आपको यहाँ पे जर्नल एंट्रीज बोली गई हैं। इंपॉर्टेंट चीज ये है, रिवैल्यूएशन मत बना लीजिएगा। Stock is to be valued at ninety percent, entry is children revaluation to stock, revaluation to PFDD, revaluation to outstanding expenses. Building बढ़ रही है तो it is building to revaluation, और डब्ल्यू सी आर चालीस है और बैलेंस शीट में कितना दिया है हमको पच्चीस, ये भी बढ़ रहा है तो एंट्री होगी revaluation to W C R. Profit आ जाएगा आपका अट्ठावन हजार रुपए का चिल्ड्रन, गॉट it clear. उसके बाद एडवर्टाइजमेंट सस्पेंस को डिस्ट्रीब्यूट करेंगे तो एंट्री होगी A B C to advertisement suspense, और रिजर्व की एंट्री हो जाएगी reserve account debit to A's capital to B's capital to C's capital. समझ में आ गया? चलिए उसके बाद क्या हुआ,
ट्वेंटी टू बैलेंस में कंबाइंड कोई नहीं लगा।
कंबाइंड में फंस जाएँगे आप कभी कभी,
गलत वाले में।
क्या इसीलिए तो मैं बोल रहा हूं। और ये बात जब मैंने पढ़ाई थी मैंने बताया था कि गलत क्यों हो रहा है, ये भी सुन लीजिए आप। आपके पास सो कॉल्ड दो तरह के लोग हैं, कितने लोग हैं? जस्ट होल्ड ऑन चिल्ड्रन, दो तरह के लोग हैं चिल्ड्रन। पहला इंसान कौन है? रोहित, और दूसरा कौन है? नमित। अब रोहित के आपने सात हजार शेयर्स पे कितना पैसा जब्त किया? अट्ठाईस हजार। तो पर शेयर कितना पैसा जब्त किया आपने? चार रुपए। और नमित का आपने पैंतीस हजार रुपए जब्त किया कितने शेयर्स पे? पांच हजार। एक शेयर पे कितना जब्त किया? सात रुपए। समझ में आ गया? तो एक इंसान का आपने एक शेयर पे चार रुपए जब्त किया और दूसरे का सात रुपए। इसके शेयर पे दो रुपए का डिस्काउंट दिया तो दो रुपए कमा लिया। और नंबर ऑफ शेयर्स कितने थे? सात हजार। तो चौदह हजार रुपए का प्रॉफिट आपने कमाया रोहित के शेयर्स पे। यहां सात रुपए आपने एक शेयर पे कमाए और दो रुपए का डिस्काउंट दे दिया तो एक शेयर पे कितना कमाया? पांच रुपए। और एक हजार शेयर आपने रीइश्यू किए तो यहां पे आपकी कमाई कितनी है? पांच हजार। चौदह और पांच उन्नीस, उन्नीस हजार आ गया। ये मैंने पढ़ाते टाइम बताया था, आप भूल गए तो इसका मतलब बहुत बड़ी बेवकूफी की आपने। और इस शोज की होमवर्क लगता है आप भूल गए जो किया था। ये मैंने साफ साफ बात बताई थी कि हमेशा अलग अलग कैलकुलेशन होगा, नहीं तो आप हमेशा गलती करेंगे। This shows कि लोगों ने होमवर्क पे ध्यान कम दिया है। चलिए कैपिटल अकाउंट चिल्ड्रन, सबसे पहले ओपनिंग बैलेंस लिख देंगे four lakh, three lakh and one lakh. फिर रिवैल्यूएशन का प्रॉफिट आ जाएगा तेईस हजार दो सौ, तेईस हजार दो सौ और ग्यारह हजार छह सौ। और उसके बाद यहाँ पे जो गुडविल की वैल्यू दी है एक लाख बीस हजार चिल्ड्रन, इससे आप एंट्री करेंगे C's capital to A's capital to B's capital. समझ में आ गया? This is twenty four, this is twelve and twelve. Capital account में पोस्ट कर देंगे इसको। डेबिट साइड में to A to B in the column of C children. ठीक, फिर एडवर्टाइजमेंट सस्पेंस आ जाएगा सोलह सोलह आठ का। उसके बाद that's it, खत्म। चार लाख उन्नीस हजार दो सौ रुपए ए का कैपिटल, तीन लाख उन्नीस हजार दो सौ रुपए बी का कैपिटल और seventy nine six hundred C का capital. Got X Y Z are partners, क्या करना है इसमें भाई? रिवैल्यूएशन, ये तो नॉर्मल सा क्वेश्चन है। रिवैल्यूएशन का प्रॉफिट यहाँ पे भी सो कॉल्ड कितना आएगा चलें, सॉरी लॉस आएगा, not profit, loss आएगा फोर्टी टू थाउजेंड का, फोर्टी सेवन आ रहा है, फोर्टी टू आएगा। कैपिटल अकाउंट is easy, तीन बीस दो लाख ओपनिंग बैलेंस आएगा क्रेडिट में। फिर गुडविल का वो कैपिटल एडजस्टमेंट वाला कॉन्सेप्ट, that is जहां पे आप एंट्री करते थे एक्स जेड टू वाई, बीस हजार, बीस हजार और चालीस हजार। गॉट it clear? उसके बाद डेबिट साइड में पीएल लिख देंगे आप, ये वाला चिल्ड्रन। उसके बाद रिवैल्यूएशन का लॉस आ जाएगा। There after goodwill वाली ये तो एंट्री कर ही लिया आपने, दैट्स it. Balance आएगा एक्स का दो लाख चौसठ हजार, जेड का बैलेंस आएगा children one thirty eight what it clear और वाई के लोन में ट्रांसफ़र होगा दो लाख सोलह हज़ार। करेक्ट चलिए। मूविंग अहेड यहाँ पे क्या करने को बोला जा रहा है? ओके, एडमिशन का क्वेश्चन है। चलिए चेक करिए चिल्ड्रन रिवैल्यूएशन पे प्रॉफिट आएगा आपका सो कॉल्ड चार हज़ार रुपए का चिल्ड्रन ठीक है? कैपिटल अकाउंट में सबसे पहले क्रेडिट साइड में लिखेंगे बीस और पंद्रह। उसके बाद to goodwill children profit sharing ratio क्या है इनका? फोर इस टू वन तो गुडविल डिस्ट्रीब्यूट होगी आठ सौ एंड दो सौ। ठीक है रिवैल्यूएशन का प्रॉफिट आ जाएगा। बाय बैंक सोलह हज़ार गुडविल नहीं ला पा रहा। तो आप एंट्री करेंगे कौन कौन से पार्टनर हैं? ए और B children Charan to Amit to क्या नाम है दूसरे वाले का? वरुण। ओके क्या वैल्यू आएगी? It is कितनी कितनी? सिक्सटी फाइव नहीं आएगी, पच्चीस सौ और चार सौ है कैलकुलेशन में। चेक करिए। यहाँ पे unable to bring his share of goodwill the value of goodwill be calculated on the base of Charan's profit and capital contributed by him hidden goodwill चल रही सोलह हज़ार इंटू फोर बाय वन चौसठ हज़ार आएगा? चौसठ हज़ार आएगी। ठीक है, पुराने पार्टनर्स की कैपिटल कितनी है चिल्ड्रन पैंतीस। पैंतीस में से एक हज़ार गुडविल का कम कर लीजिए, कितना हो गया? चौंतीस। चार हज़ार रुपए रिवैल्यूएशन का ऐड कर लीजिए, कितना हो गया? कितना हो गया भाई? अड़तीस हो गया ये? और पंद्रह सोलह हज़ार ये जो लेके आया। What is thirty eight plus sixteen children what is thirty eight plus sixteen how much fifty four thousand this is capital employed और सिक्सटी फोर होनी चाहिए। दस हज़ार रुपए फर्म्स गुडविल आएगी। दस हज़ार का वन बाय फोर is पच्चीस सौ रुपए। समझ आ गया? पच्चीस सौ आएगा। गॉट it clear पच्चीस सौ रुपए आप बांट देंगे। अच्छा एक पार्टनर गेन कर गया सॉरी एक पार्टनर गेन कर गया चलो। तो एंट्री ये नहीं होगी। एंट्री होगी चरण वरुण टू ए। ए को मिलेगा तीन हज़ार, पच्चीस सौ नए पार्टनर से और पाँच सौ इससे। गॉट it चलिए that's it बस और तो कुछ है नहीं। फाइनल कैपिटल आएगा पार्टनर्स का पच्चीस हज़ार चार सौ, पंद्रह हज़ार एक सौ और सोलह हज़ार। चलिए, तापसी लिमिटेड, आसान क्वेश्चन है। यहाँ पे आपको सिंपल एंट्रीज करनी है। Bank account debit to equity share application, equity share application to equity share capital, equity share allotment to equity share capital. उसके बाद यहाँ पे अरियर आ जाएगा बच्चों एक हज़ार रुपए का।
I hope so everybody must be getting. Call में आएगा एक लाख रुपए चिल्ड्रन, और फिर यहाँ पे अरियर आ जाएगा। The solution that I have is six hundred. Forfeiture की entry, share capital account debit to share forfeited to call in arrear. Arrear में वैल्यू आएगी फोर्टीन हंड्रेड चिल्ड्रन। बच्चे कहेंगे सर फोर्टीन हंड्रेड कहाँ से आ गया, क्योंकि दोनों के शेयर्स फोरफीट नहीं हुए होंगे। यहाँ पे लिखा है company forfeited those on which both allotment and call money was not paid. Okay, पचास हजार शेयर पब्लिक ने अप्लाई किए, दो लाख उनचास हजार रुपए received on allotment and ninety nine four hundred on call. Same वैसा क्वेश्चन जैसा भी पीछे हमने इंटरप्रेट किया था। ध्यान से इस क्वेश्चन में एक बात का जिक्र आपको समझना पड़ेगा, एंड what is that. ढाई लाख रुपए मिलना था, दो लाख उनचास हजार मिला तो एक हजार अरियर हो गया। और अलॉटमेंट कितना आएगा बच्चों, पांच रुपए का। तो इसको जब आप पांच से डिवाइड करेंगे तो नंबर ऑफ शेयर्स कितने आ जाएंगे, दो सौ। और आपकी जो फर्स्ट कॉल है वो कितने की है, पांच रुपए की। शेयर कितने का चलन, दस रुपए का, पांच तीन आठ, सॉरी फर्स्ट कॉल है आपकी दो रुपए की। तो इसको जब बच्चों आप दो से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, तीन सौ। कहने का मतलब मान लीजिए एक मिस्टर एक्स थे जिनके पास दो सौ शेयर्स थे, इन्होंने अलॉटमेंट एंड कॉल नहीं दिया। और मान लीजिए एक मिस्टर वाई थे जिनके पास हंड्रेड शेयर्स थे, इन्होंने सिर्फ कॉल नहीं दी। तो लाइक this ये तीन सौ शेयर्स हो गए। ठीक है, चौदह सौ समझ में आ गया कहाँ से आ गया, पक्का? तो कैसे आएगा फिर से बताता हूँ। दो सौ इंटू पांच, एक हजार का अरियर चलन, और सो कॉल्ड दो सौ इंटू दो, चार सौ का अरियर, ऐसे चौदह सौ आया। शेयर फोरफीटेड में आप इन्हीं लोगों की वैल्यू लिखेंगे एक्स की। एक्स ने सिर्फ एप्लीकेशन का तीन रुपए दिया है चिल्ड्रन, और कोई भी पैसा इसने नहीं दिया। तो तीन रुपए के हिसाब से दो सौ शेयर्स पे एप्लीकेशन मनी मिला हमको, छह सौ रुपए फोरफीट कर लिया, यहाँ पे आएगा दो हजार। Is that understood well by all? अब रीइश्यू की एंट्री करेंगे, bank account debit, share forfeited account debit to share capital. सत्तर परसेंट मतलब एक सौ चालीस शेयर रीइश्यू कर दिए। What is one forty into ten, fourteen hundred चलन। तीन रुपए का डिस्काउंट होगा तो चार सौ बीस, और सात रुपए में बेचा तो नौ सौ अस्सी। Share forfeited to capital reserve कैसे निकालेंगे, छह सौ अपॉन दो सौ इंटू एक सौ चालीस माइनस चार सौ बीस। क्या वैल्यू आएगी चलो, क्या वैल्यू आएगी? Share forfeited to capital reserve की कैलकुलेट करिए जरा। छह सौ अपॉन दो सौ तीन रुपए इंटू एक सौ चालीस माइनस चार सौ बीस, जीरो, निल, तो कोई एंट्री पास नहीं करनी। Share issue expense to bank बीस हजार, स्टेटमेंट ऑफ पीएल की जगह पंद्रह हजार प्रीमियम से और पांच हजार स्टेटमेंट ऑफ पीएल से राइट ऑफ कर लेंगे। ओके, चलिए Question number twenty seven, proprietary ratio निकालना है, ये प्लस होगा, इससे कोई मतलब नहीं है। स्टेटमेंट ऑफ पीएल में डेबिट बैलेंस है, माइनस हो जाएगा। तो दो लाख अस्सी हजार रुपए हो गया चिल्ड्रन। अब बच्चे कहेंगे सर टोटल असेट कैसे निकलेगा? याद करिए पंच तत्व में विलीन हो जाना है आपको। Share holder funds N C L C L बराबर total, N C A C A बराबर टोटल, ठीक है। यहाँ पे आएगा तीन लाख नब्बे हजार तीस हजार, और ये बीस माइनस है तो बच्चों इसको दो अस्सी ही ले लीजिए आप, ठीक है। टोटल आ गया आपका, ये हो गया चार लाख रुपए, तो टोटल असेट भी चार लाख अपॉन फोर लाख, क्या आएगा answer? Seventy percent. Opening inventory, closing inventory, gross profit दिया हुआ है, चलिए मैं ज्यादा मेहनत नहीं करूंगा इसमें, इक्कीस परसेंट आंसर आएगा। Which of the following is not a limitation? Window dressing है, ignores quali sorry quantitative changes children, ये लिमिटेशन नहीं है, ये सो कॉल्ड फीचर है, कैरेक्टरिस्टिक है कि अगर आपने वैल्यूज में कोई डिफरेंस लाया तो आपकी फाइनेंशियल स्टेटमेंट चेंज हो जाएंगे। क्विक रेशियो है point seven is to one, तो मान लेते हैं पचहत्तर हजार अपॉन एक lakh. Sale of goods costing one fifty for one forty would improve, reduce और do not alter. अब एक पचास के गुड्स को, सॉरी एक, हाँ पचास के गुड्स को एक चालीस में लॉस में बेचा तो स्टॉक तो माइनस होगा नहीं, बट कैश जो आएगा उसकी वजह से हमारा कैश बैलेंस या उधार में बिका तो डेटर्स बढ़ जाएंगे, तो ratio would increase. Got clear? चलिए थर्टीएथ चल रहा है, आंसर इज बी, बी नहीं आ रहा। Thereafter two example of significant non cash transaction, याद करिए कैश फ्लो में बताया था और कहा था थ्योरी में आएगा, प्रैक्टिकल में नहीं आएगा। Issue of shares for debentures मतलब कन्वर्जन के केस में, और issue of shares for consideration other than cash. Call in arrear कहां पे आएगा? शेयर कैपिटल में deduction, call in advance current liability, intangible so called assets, raw material ये आएगा इन्वेंट्री में children, unpaid dividend is your current liability, computer related equipments tangible asset, property plant and equipment भी लिख सकते हैं आप, और यहाँ पे property plant equipment and intangible assets. समझ में आ गया? एनी क्वेरीज ऑन दिस? चलिए थर्टी टू चिल्ड्रन, क्या पूछा गया आपसे? इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो निकालने को बोला गया है और दूसरे वाले में आपसे पूछा गया है कि रीजन के साथ आपको बताना है। तो inventory turnover ratio is four times. Gross profit यहाँ पे कोई चेंज नहीं, यहाँ पे कोई चेंज नहीं, हेयर it would increase. क्यों? चौवन का सामान नब्बे में बेचा तो ऑलरेडी आपका प्रॉफिट बढ़ेगा। गुड्स परचेज में सर नो चेंज क्यों आएगा? जितने से बच्चों परचेज बढ़ेगी उतने से ही क्लोजिंग स्टॉक बढ़ेगा, क्योंकि क्वेश्चन ये थोड़ा बोल रहा है कि सामान खरीद के बेच दिया, सामान खरीद के बेच दिया, तो जितनी परचेज बढ़ी उतना ही आपका क्लोजिंग स्टॉक बढ़ा, तो आपके सीओजीएस में कोई चेंज आया नहीं। तो ग्रॉस प्रॉफिट का फॉर्मूला होता है net RFO इलेवेंथ क्लास में पढ़ा था, माइनस सीओआरएफओ या सीओजीएस। तो आपका सीओजीएस तो सेम रहेगा, इसलिए कोई चेंज नहीं आएगा। सेम विद बी ऑल्सो। पच्चीस हजार रुपए का स्टॉक आपने फ्री सैंपल बांटा चिल्ड्रन, फ्री सैंपल बांटेंगे तो परचेज भी माइनस होगी, स्टॉक भी माइनस हो जाएगा। गॉट इट? चलिए कंपेरेटिव स्टेटमेंट आसान है एकदम, कुछ खास नहीं है। दस लाख बीस लाख डिफरेंस आएगा चिल्ड्रन टेन लाख का, percentages hundred percent. Got it? आ रहा सबका answer? Thereafter this is gross profit चालीस हजार और यहाँ पे आएगा चिल्ड्रन, एक minute, gross profit is forty percent, four lakh आएगा, सॉरी फोर लाख, और यहाँ पे कितना आ जाएगा चिल्ड्रन सिक्स लाख। ठीक है, तो आपका जो cost of revenue from operations होगा यहाँ पे छह लाख होगा और यहाँ पे चौदह लाख रुपए। Other expenses forty and sixty differences twenty thousand, ये मैं बताना भूल गया, दो लाख आएगा और परसेंटेज में पचास परसेंट, यहाँ पे भी पचास परसेंट। प्रॉफिट निकाल लेंगे चलो, एक लाख अस्सी हजार प्रॉफिट यहाँ पे आएगा और दो सत्तर दूसरे ईयर का आएगा। Difference is ninety thousand, percentage is fifty. Got it? ये है चिल्ड्रन फोर्टी लाख, पांच परसेंट हो गया चार लाख, ये हो गया चौवालीस लाख, ये हो गया छत्तीस लाख, तो ये आ जाएगा चिल्ड्रन पचपन percent, this is hundred and this is forty five. सही है? क्या निकालना है? Cash flow from operating activity, बड़ा आसान क्वेश्चन है भाई। Profit for the year, profit and loss account, ये है बच्चों प्रीवियस ईयर, ये है current year. So net profit before tax and EOI सबसे पहले आप लिखेंगे, तो यहाँ पे निकालना पड़ेगा net profit, doctor T, dividend नहीं है हमारे पास चिल्ड्रन, रिजर्व है और टैक्स भी नहीं है। चलिए नेट प्रॉफिट चिल्ड्रन पचास से चालीस माइनस टेन, करेक्ट। रिजर्व पच्चीस से चालीस हो गया तो पंद्रह बढ़ गया, तो ये होगा पांच हजार रुपए चिल्ड्रन। ठीक है, फिर आपका एडजस्टमेंट फॉर में क्या क्या आएगा लिख लीजिए। एक तो गुडविल है चिल्ड्रन रिटर्न ऑफ, और एक डेप्रीसिएशन। गुडविल का पच्चीस सौ और डेप्रीसिएशन का चिल्ड्रन नौ हजार, ये हो गया पांच छह सात साढ़े सात और नौ साढ़े सोलह हजार। क्या बोलेंगे इसको? Operating profit before working capital changes. ठीक है, तो ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया।
लॉस की तो सेल
वो तो इसमें आएगा ना। अच्छा हाँ सॉरी, वो भी तो है, कहाँ पे? ओह sorry, I didn't notice that, नीचे पढ़ा ही नहीं मैंने। चलिए तीस हजार का था, बुक वैल्यू अठारह थी और बीस में बेच दिया, तीस का था तो प्रॉफिट हुआ ना, लॉस का है?
Profit on sale of plant minus हो जाएगा ना ये तो। कितना? दो हज़ार। That's it चलिए तो क्या वैल्यू आएगी ये? कितनी?
Fourteen
Fourteen thousand five hundred depreciation का कुछ गड़बड़ है।
यस सर प्रोविज़न का आपने
हाँ मैंने प्रोविज़न का डिफरेंस ले लिया डिप्रिसिएशन भी ठीक करना पड़ेगा। ओपनिंग बैलेंस कितना है? Forty one and closing is fifty हाँ इसकी बुक वैल्यू भी तो लिखनी है। ये गड़बड़ हो गया। चलिए, ठीक करते हैं इसको नो प्रॉब्लम तो यहाँ पे लिखा था तीस हज़ार का प्लांट बुक वैल्यू अट्ठारह। तो इसका डेप्रिसिएशन हो गया चिल्ड्रन how much बारह हज़ार। तो सिक्सटी टू इधर और फोर्टी वन इधर तो कितना बचा? Sixty two and forty one का डिफरेंस कितना आएगा? इक्कीस हज़ार। Got it ये इक्कीस होगा चिल्ड्रन अब ये सही हुआ। इक्कीस, बाईस, तेईस, पाँच सौ। तेईस और पाँच, अट्ठाईस, पाँच सौ। छब्बीस, पाँच सौ आएगा। Operating profit before working capital changes children उसके बाद change in CL outstanding expense बढ़ रहा है तो प्लस कर देंगे चार हज़ार। मैं बच्चों एक ही लाइन में लिखता जा रहा हूँ, आप ये सारी वैल्यूज़ पहले इनर कॉलम में लिखेंगे। ठीक है, चलिए लिख के दिखाई देता हूँ ताकि आपसे गड़बड़ी ना हो जाए। चलिए इनर कॉलम में लिख के दिखाई देता हूँ आपको मैं। गुडविल रिटर्न ऑफ़ कितना था बच्चों? ढाई हज़ार। Goodwill return off was how much twenty five hundred depreciation इक्कीस और ये दो हज़ार ना, चलिए कितना आ रहा था ये? ट्वेंटी नहीं भाई, इक्कीस, बाईस, तेईस। अरे तो बाद में प्लस होगा ना, वो तो नीचे आएगा तब प्लस होगा। तभी तो प्रेजेंटेशन बता रहा हूँ। साढ़े तेईस में दो गया, कितना बचा? साढ़े इक्कीस? हाँ लाइक this साढ़े छब्बीस हज़ार। ठीक है। अब आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस प्लस होना है बच्चों, और प्रीपेड एक्सपेंस गिर गया, ये भी प्लस होगा। ट्रेड पेबल बढ़ गया, ये भी प्लस सब ऐड में ही है माइनस में कुछ है ही नहीं। तो it is outstanding expense prepaid expense and trade payable कितना आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस चल रहा फोर थाउज़ेंड ठीक है। प्रीपेड एक्सपेंसेस थ्री थाउज़ेंड और क्रेडिटर्स का कितना है? ट्वेल्व थाउज़ेंड दैट्स इट और भी कुछ है चिल्ड्रन ये हो गया prepaid expense trade payable that's it अच्छा ट्रेड रिसीवेबल फालतू में काट दिया। ट्रेड रिसीवेबल चिल्ड्रन बढ़ रहा है तो ये क्या हो जाएगा? माइनस तो less trade receivable how much five thousand that's it चलिए, चार और तीन सात, ठीक है? सात और बारह, उन्नीस प्लस में और पाँच माइनस में तो चौदह हज़ार प्लस में आएगा चिल्ड्रन चालीस हज़ार पाँच सौ रुपए is what cash generated फिर लिखेंगे चालीस हज़ार पाँच सौ, तब बोलेंगे net cash flow from operating activities एक ही साथ मत लिख दीजिएगा, मार्क्स कट जाएगा आपका। मैं लिख के दिखाता हूँ आपको। ठीक है because presentation matters the most जब कॉपी एट्टी ऑन एट्टी की बनती है तो यहीं पे नंबर कटने चालू होते हैं। तो यहाँ पे आप लिखेंगे कैश जनरेटेड फिर इसके नीचे लाइन ड्रॉ करके फिर चालीस पाँच सौ, और फिर यहाँ लिखेंगे नेट कैश फ्लो फ्रॉम समझ गए सब लोग भाई? चलिए that's all for today.